नमस्कार दोस्तों, और आपका स्वागत है मेरे आज के वीडियो में। भाई आज के वीडियो में आप लोगों ने मुझे बहुत पूछा था कि vu GloLED की भाई गेमिंग की वीडियो बनाओ, डेडिकेटेड गेमिंग वीडियो, और मैंने काफ़ी टाइम लिया इसे बनाने में, पर here it is, it's finally here. तो आज के वीडियो में मैं काफ़ी बात करने वाला हूं। मैंने दोनों एक्सबॉक्स और प्लेस्टेशन को कनेक्ट किया हुआ है इससे, और मैं आपको पूरा एक्सपीरियंस बताऊंगा आपको आ, अपनी एक्सबॉक्स और प्लेस्टेशन कंसोल गेमिंग की, और इसकी ओवरऑल जो मेरी एक्सपीरियंस रही है वो कैसी रही है। क्या ये एक अच्छी टेलीविजन है फॉर गेमिंग? क्या इसमें आप four K sixty hertz H D R के साथ गेमिंग एंजॉय कर सकते हैं? क्या आप डोल्बी विजन गेमिंग कर सकते हैं एक्सबॉक्स सीरीज एस पे? और एक्सबॉक्स सीरीज एस पे क्या आप one twenty hertz thousand eighty P पे यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते? तो ऐसे ऐसे कुछ सवाल है जिन सारे सवालों का जवाब आपको आज के वीडियो में मिलने वाला है। तो भाई अंत तक जरूर देखिएगा और कहीं मत जाइएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। मैं सबसे पहले कनेक्ट करूंगा अपनी एक्सबॉक्स सीरीज एस को और मैं बताऊंगा क्या-क्या बोलते हैं ना रेजोल्यूशंस और ऑप्शंस अवेलेबल है इस टीवी में। So let's get started folks. सबसे पहली चीज मैं आपको बताना चाहता हूं और आपको ये करना चाहिए, मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया, पर since this is a gaming video मैं वापस आपको बता दे रहा हूं। सबसे पहले ना आपको ये इनपुट बटन दबाना है रिमोट पे। ऑल राइट, यहां पे इनपुट वाली जो बटन है आप उसे दबाइएगा। जब इनपुट वाली बटन आपको दिखेगी, HDMI का ऑप्शन यहाँ पे आएगा, HDMI को दबाइए। दबाने के बाद आप नेटफ्लिक्स के ऊपर एक बटन है स्क्वायर टाइप एक, उसे दबाइए। आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे HDMI format. Please note, आपको ये HDMI format enhanced format में करना है, वरना आप गेमिंग को अच्छे तरीके से एंजॉय नहीं कर पाएंगे। VRR auto low latency mode जो ALLM है वो भी नहीं चलेगा। तो प्लीज आप Xbox Series S, PlayStation 5 को कनेक्ट करने के पहले ये स्टेप जरूर कीजिएगा। स्टैंडर्ड फॉर्मेट से एनहांस्ड फॉर्मेट में लेके आइएगा। अब now that it is done, चलो भाई एक्सबॉक्स को कनेक्ट करते हैं। देखो भाई, जैसे ही मैंने एक्सबॉक्स अपनी पहले बार कनेक्ट की, ये बता रहा है एनेबल एडवांस्ड वीडियो फीचर्स पहले बार एक्सबॉक्स सीरीज एस को कनेक्ट करने पे। It looks like your TV supports advanced video features designed to help you get the most of your games. तो भाई नेक काम में देरी क्यों, एनेबल दबाओ और यस एनेबल करते हैं इन सारे फीचर्स को। कीप दिस रेजोल्यूशन, कीप मैं बोलूंगा क्योंकि मुझे एंजॉय करना है इसके सारे फीचर्स। अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, टीवी एंड डिस्प्ले ऑप्शंस में जाता हूं तो यहां पे क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल है। सबसे पहले तो मैं आपको इस टीवी की डिटेल्स बता देता हूं कि ये क्या-क्या सपोर्ट करता है, क्या-क्या सपोर्ट नहीं करता है। Now your TV supports 4K UHD at 60 Hz, so 4K 60 Hz support करता है। Your TV does not support 4K UHD at 120 Hz, तो प्लीज नोट कीजिएगा, this is not a 120 Hz panel, ये आपको क्लियरली बता दे रहा है। Your TV doesn't Support 120 hertz, game won't display at 120 hertz, ठीक है, समझ में आ गया। HDR10 for games and apps is turned off, ये मैं ऑन कर दूंगा तो HDR10 ये सपोर्ट करता है। Your TV supports Dolby Vision for gaming, तो डॉल्बी विजन गेमिंग आपको इसमें मिल रहा है। प्लीज नोट गाइस, अगेन वापस से ये पॉइंट आप ध्यान से देखिएगा, और आपके पास अगर सवाल होंगे कि क्या Vu GloLED TV Dolby Vision Gaming को सपोर्ट करता है, बिल्कुल करता है। Your TV supports 4K 10 bit at 24 hertz, 4K 10 bit at 50 hertz, 4K 10 bit at 60 hertz, HDR10 for games and apps भी सपोर्ट करता है, बट ये टर्न्ड ऑफ है। दिखा देता हूं आपको, मैं जाता हूं यहां पे वीडियो मोड्स पे, HDR10 मैंने ऑफ करके रखा हुआ है। देखिए मैं इसे जैसे ही ऑन करूंगा, अब मैं वापस उस स्क्रीन पर चले जाता हूं, 4K details, देखिए सब कुछ यहां पे check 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 check, सिर्फ एक चीज ये सपोर्ट नहीं करता है, that is 4K 120 hertz. पर एक चीज मुझे चेक करनी है, सबसे पहले मैं यहां पे आता हूं, 1080p पे इसे लेके आता हूं रेजोल्यूशन को। अब मैं क्या करता हूं, ओ यहां पे वो ऑप्शन ही नहीं है। जैसे मेरे सैमसंग AU9070 वाली जो वीडियो थी, आपने अगर वो नहीं देखी है तो जरूर देखिएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसमें जब आप रेजोल्यूशन चेंज करते हैं ना, आपको यहाँ पे रेजोल्यूशन चेंज करने के बाद ऑप्शन आता है 60 हर्ट्ज 120 हर्ट्ज का, वो ऑप्शन ही नहीं आ रहा है यहाँ पे। तो अगर आपके मन में वो सवाल है क्या ये 120 हर्ट्ज को सपोर्ट करता है फुल HD यानी 1080p, जवाब है unfortunately no, it does not support. तो भाई मैं 1080p पे रखूं ही क्यों, पर 1440p पे रखता हूं। क्या ये 1440p को सपोर्ट करता है? Yes, it supports 1440p. This is incredible. Now it's incredible because बहुत सारे महंगे टीवीज भी आपका ये 1440p resolution जो है वो सपोर्ट नहीं करता है। It is absolutely great कि this supports 1440p resolution. तो आपको ये जान करके खुशी होगी, इनफैक्ट that means कि ये 1440p पे 60 हर्ट्ज आपको पूरा पूरा करके देगा। But I want to game at 4K UHD, क्योंकि मैं चाहता हूं कि एक्सबॉक्स के जो गेम्स भी है ना उसे ये अपस्केल करके मुझे 4K पे दिखाए। It's like an upscaled 4K। तो ये तो आपने देख लिया था। देखिए ये भी मैं बता दे रहा हूं कि अलाउ वेरिएबल रिफ्रेश रेट मैंने चेक कर लिया है, ऑटो लो लेटेंसी मोड मैंने चेक कर लिया है, डॉल्बी विजन गेमिंग मैंने चेक कर लिया है, HDR10 auto HDR मैंने चेक कर लिया है। तो ये सारी चीजें मैंने चेक कर लिए हैं। अब चलो मैं आपको सिर्फ एक गेम पे घुस के अपना गेम का एक्सपीरियंस बताता हूं ऑन this कैसा है। ओके, एक चीज मैं आपको दिखाता हूं वापस से, let me quit this game. मैं बता रहा हूं क्यों, this is important. सबसे पहले मैं इसे क्विट करता हूं, मैं वापस इसे ये करता हूं, स्टार्ट करता हूं। रीजन है क्योंकि जब आप एक गेम को स्टार्ट करेंगे एंड अगर उस गेम में डॉल्बी विजन सपोर्टेड है, आपको सबसे पहले ऊपर में देखिएगा यहाँ पे डॉल्बी विजन का सिंबल आ गया था वहां पर, तो डॉल्बी विजन गेम अगर सपोर्ट करेगा वहां पे आपको डॉल्बी विजन भी दिखा देगा। साइबरपंक 2077 को हाल ही में एज रनर्स वाली अपडेट मिली थी, तो मैंने सोचा भाई इस गेम को ट्राई करते हैं, क्योंकि with the Edgerunners support साइबरपंक 2077 भी ना एक्सबॉक्स सीरीज एस पे 60 FPS पे चलती है, तो that really changes the entire game because, uh, 60 FPS से ये गेम की जो लुक है वो काफी स्मूथ फील होती है। अब चलो भाई इसे शुरू करते हैं और, uh, yep, let's get signed in. Volume को मैंने कम ही पे रखा हुआ है, आप देखेंगे अगर वॉल्यूम मैंने 6 पे रखा हुआ है because the TV gets really loud यार। और, uh, टीवी के बारे में अगर मैं बोलूँ ना, like audio settings and all that, lot of people have asked me video settings इसकी बेस्ट क्या है, ऑडियो सेटिंग्स इसकी बेस्ट क्या है। मैं आपको यहाँ पे एक चीज बता देता हूँ please, video and audio settings is something which is very subjective, तो ये आपको अपने पर्सनल टेस्ट के ऊपर ना ट्वीक करके ही मजा आएगा। मैं आपको जो भी बोल लूं <laughs> आपको मेरी सेटिंग्स शायद समझ में ना आए, क्योंकि जो आपको अच्छा लगता है वो शायद मुझे अच्छा नहीं लगता है, जो मुझे अच्छा लगता है वो शायद आपको अच्छा नहीं लगता है। तो प्लीज मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा आपको कि आप पिक्चर सेटिंग्स में जा करके यहां पे आप सेट कीजिएगा। अब एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, यहां पे because this game supports Dolby Vision, देखिए यहां पे पिक्चर मोड में डॉल्बी विजन गेम ऑटोमेटिकली इसने सेलेक्ट कर लिया है, विच इज रियली ग्रेट। तो ये अच्छी बात है। और अगर मैं पिक्चर सेटिंग्स में चला गया वापस, मैं आपको बस बता दे रहा हूं, बैकलाइट मैंने रखा हुआ है at 100% for the sake of this video, पर बाकी सारी चीजें जो है कलर भी मैंने 50% पे रखी हुई है, इसलिए क्योंकि एचडीआर अभी ऑन है। और, अ, इसके अलावा बाकी सबसे मैं इतना छेड़छाड़ी करता नहीं हूं, I mean in terms of the settings. Game mode पे ऑटोमेटिकली है, मोशन एनहांसमेंट ऑफ है बाय डिफॉल्ट, क्योंकि गेम मोड में आप जब इसे गेम मोड में रखेंगे motion enhancement by default off हो जाएगा, आप ध्यान रखिएगा। इंस्टेंट गेम रिस्पॉन्स यहाँ पे ऑटो पे रखा हुआ है, लो ब्लू लाइट ऑफ है क्योंकि मेरे को अच्छा नहीं लगता है वो। कलर स्पेस मैंने नेटिव पे रखा हुआ है। तो अब मैं आपको गेम प्ले जो है वो आपको दिखाता हूं ताकि आपको इसकी गेम प्ले देख करके समझ में आएगा कि ये कितना स्मूथ है यार। आई मीन बिल्कुल मजा आ जाएगा। Cyberpunk is a very recent game, तो आपको एक अंदाजा भी हो जाएगा। And in terms of brightness, whiteness and all ना, आप देखिए this TV is super bright. I mean HDR का जो परफॉर्मेंस है इस गेम का और इस टीवी का ओवरऑल इज एब्सोल्युटली फिनोमिनल। मैं आपको फटाफट दिखा देता हूं कि मैं इसे कौन से, आ, क्या बोलते हैं सेटिंग्स पे चला रहा हूं। तो यहां पे मैं फटाफट चला गया, वीडियो मैंने यहां पे देखिए आप, अगर आपको दिख नहीं रहा है तो मैं वापस फोकस यहां पे लाता हूं और आपको बताता हूं कि मैं इसे परफॉर्मेंस मोड पे चला रहा हूं। परफॉर्मेंस मोड पे इसका मतलब है 60 FPS पे चलेगा ऑन एक्सबॉक्स सीरीज एस। तो let's come back here and man, आप मुझे बताइए आपको कैसा लग रहा है यार ये वीडियो। अनफॉर्चुनेटली ना मैं 24 FPS में ये वाला शॉट रिकॉर्ड कर रहा हूं, but let me do something, let me let me change things, okay, I will make this interesting. मैं इसे 60 FPS पे रिकॉर्ड करता हूं, होल्ड ऑन। आप एक कलर शिफ्ट देखेंगे, that is because of my camera, it's not because of the console, it's not because of the TV. क्योंकि मेरे कैमरा पे जब मैं 60 FPS पे रिकॉर्ड करता हूं ना, आई कैन नॉट रिकॉर्ड इन, बोलते ना, एक फ्लैट कलर प्रोफाइल। मैं डी सिने लाइक में रिकॉर्ड नहीं कर सकता हूँ इन 60 एफ पी एस। तो ये वाली जो फुटेज आप देख रहे हैं ये 60 एफ पी एस पे है। बाय द वे मैं इस वीडियो को भी 60 एफ पी एस पे एडिट करूंगा तो आपको एक अंदाजा आ जाएगा कि इसकी वीडियो की जो परफॉर्मेंस है गेम की, आप देखिए इसकी स्मूथनेस, आप मुझे बताइए आपको कैसा लग रहा है ये। भाई मुझे तो देख करके बहुत मज़ा आ रहा है यार। आप टीवी के अगर सामने बैठे हुए हैं ना, आपको एकदम मज़ा आने वाला है इसे देख करके। तो गाड़ी वाड़ी तो आपने देख लिया, इसका परफॉर्मेंस कैसा है। चलो मैं एक दूसरा गेम लोड करता हूँ, गेम फाइल, और आपको बता देता हूँ अगर मैं कहीं पे जाके एक्शन वैक्शन भी कर रहा हूँ तो एक्शन वैक्शन कैसा है इस गेम का। एक्सबॉक्स की ना मुझे यही प्रॉब्लम एक्चुअली में लगती है कि इसका जो कंट्रोलर है दैट इज एक्सट्रीमली लाउड। आप बटन दबाएंगे ना, आपको <laughs> लगेगा एकदम बहुत ज़ोर से आवाज़ आ रही है कहीं से। मैं ब्राइटनेस थोड़ा सा बढ़ा दे रहा हूँ अपने कैमरा का, मैंने आईएसओ बढ़ा दिया है कैमरा का क्योंकि मुझे लग रहा था कि काफ़ी डार्क लग रहा था। एंड अगेन ये देखिए आपके कैमरा के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो चलो भाई मैं आपको भाग भाग के दिखा देता हूँ। ओ मैन, दिस इज एकदम मक्खन, एकदम smooth. Let me jump here, alrighty fast अगर मैं मूव कर रहा हूँ आपको समझ में आ जाएगा कि कैसी है इसकी performance. Wow, this is really good. ये तो एक फर्स्ट पर्सन गेम हो गया। मैं फटाफट आपको एक थर्ड पर्सन गेम भी बता देता हूँ। And that is it when it comes to Xbox Series S. फिर हम फटाफट जंप करेंगे over to PlayStation 5 as well. तो थर्ड पर्सन गेम के लिए मैं आपको बता देता हूँ फटाफट अपना एक गेम विच इज ड ड ड let's go with Outriders. ये गेम भाई मुझे काफ़ी अच्छा लगा था, <laughs> it was really good. I don't know इसकी रेटिंग्स वेटिंग्स कितनी थी, मैं भूल गया हूँ, पर पर्सनली इसकी गेम प्ले मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी। तो ये भी डोल्बी विजन का देखिए साइन आ गया वहाँ पे ऊपर में कि ये भी आप डोल्बी विजन में खेल रहे हैं। तो डोल्बी विजन गेमिंग का आप पूरा फायदा उठा सकते हैं on this. And the colours look really great. जो एच डी आर परफॉर्मेंस है इस टेलीविजन की, चाहे वो ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे हो, आप कंटेंट देख रहे हो या फिर गेमिंग में हो, आपकी जो शेडोज में भी जो डिटेल्स है ना वो इस टीवी पे मुझे दिखे। तो मेरी जो महंगी टीवी थी सैमसंग ए यू 9070 में, उसमें हाँ contrast ratio was better, the contrast was definitely much much better, in fact the blacks were also deeper, but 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 यहाँ पे ना ये जो डार्क एरियाज में जो आपको डिटेल्स दिखेंगे वो मुझे सैमसंग की टीवी में नहीं दिख रही थी। तो उसका performance was not as good as this in terms of HDR. And also this TV is much brighter यार, इसकी जो ब्राइटनेस लेवल है वो उससे फार फार बेटर है। ऑन पेपर इट क्लेम्स कि इसमें 400 निट्स की ब्राइटनेस है, बट I am sure कि सर्टेन पीक विंडोज में ना it goes beyond that 400। I am 100% confident because on paper Samsung की जो पीक ब्राइटनेस है that is around 330 nits if I am not wrong.
तो in comparison anyways on paper भी दिस इज बेटर, बट uh, अगर मैं इसकी रियल लाइफ में आपको बता दूं एक्सपीरियंस से, तो भाई इसमें तो बहुत मज़ा आ गया था यार मेरे को खेल के। Continue game, yes, 2 1, okay let's continue. तो ये थर्ड पर्सन वाला भी एक कैमरा एंगल मैं आपको बता देता हूँ कि ये कैसे दिखती है। एक्सबॉक्स सीरीज इसमें ना खेलना मज़ा आ जाएगा यार। यहाँ पे देखिए वो this is also really good. इसका एक अपडेट भी आया था, मैंने अपडेट डाउनलोड नहीं किया अनफॉर्चुनेटली, बट यहाँ पे मैं सिर्फ आपको थोड़ा सा घूम घूम करके यहाँ पे दिखा देता हूँ कि कितनी स्मूथ है इसकी गेम प्ले यार। आप देखिए, आप बताइए मुझे, आपको कैसे लग रहा है, मज़ा आ रहा है कि नहीं देख के? चलो भाई इसका ये कैंपेन बोर्ड पे जाते हैं अपने, और इसकी game play was really really very edgy. You will really be at the edge of your seats, क्योंकि इतनी अच्छी है इसकी गेम प्ले। मुझे एक्चुअली में काफ़ी मज़ा आया था ये गेम को खेल करके। एंड uh, आप इसकी टीवी की ब्राइटनेस देखिए यार अभी, और डोल्बी परफॉर्मेंस इसकी ना is mind blowing. This this gaming is absolutely phenomenal for this price point. 60 FPS का पूरा मजा उठा रहे हैं, डोल्बी विजन का पूरा मजा उठा रहे हैं, एचडीआर का एक एक जो डिटेल्स है, स्पेशली these these regions, ये पता नहीं कैमरा कितने अच्छे तरीके से पिकअप कर पाएगा, but let me tell you कि I can take look at every single detail here, every single detail. और जो शेडोज में जो इंफॉर्मेशन है ना, that is also absolutely brilliant. आप देखिए स्मूथनेस देखिए इसकी, आई I mean mean, मजा आ जाएगा आपको। जितना मजा मुझे आ रहा है होपफुली आपको भी उतना ही आएगा। But let me tell you that the performance of this in the game is absolutely great. वो man, this game was very very challenging, काफी चैलेंजिंग था ये गेम वो, और काफी टफ भी था। No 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 no, alright, <laughs> alright, but hopefully आपको एक अंदाजा हो गया होगा। एंड दिस वीडियो को देखने के बाद, आई मीन इस वीडियो को देखने के बाद आपको एटलीस्ट एक आइडिया हो गया कि एक्सबॉक्स सीरीज में आपकी ये गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है। तो एक्सबॉक्स सीरीज एस की gaming performance is absolutely mind blowing. It is really really, I mean really really good, really great in fact. Good is an understatement. अब मैं वापस चलता हूँ प्ले स्टेशन 5 पे और आपको दिखाता हूँ कि प्ले स्टेशन 5 की परफॉर्मेंस कैसी है। तो let me switch on my PlayStation 5 and let me switch over the input to PlayStation 5। तो प्ले स्टेशन 5 मेरी यहाँ पे, by the way HDMI 1 जो इसकी है that is the eARC as well. तो अगर आप इसे एक साउंड बार से कनेक्ट करना चाहते हैं ना, आप HDMI 2 में कनेक्ट कीजिएगा अपने कंसोल को, HDMI 2 और 3 में। HDMI 1 को आप रखिएगा ER के आर के लिए, ताकि आप एक साउंड बार को आर्क या ER के थ्रू कनेक्ट कर सकें। बट अभी के लिए मैंने प्ले स्टेशन 5 को यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है। तो ये मेरे बेटे का प्रोफाइल है <laughs> स्नग पाई, but let me get into this. अब पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था गॉड ऑफ वॉर का जो वीडियो था, पर मैं आपको थोड़ा बहुत स्पाइडरमैन के बारे में बता देता हूँ। I think मैंने स्पाइडरमैन भी थोड़ा बहुत दिखाया था पिछले वीडियोस में, स्पेशली मेरे डिटेल्ड रिव्यू में मैंने स्पाइडरमैन दिखाया था। But again let me show you Spiderman because this I believe is a great showcase for this TV की परफॉर्मेंस। तो इसे मैं कंटिन्यू करता हूँ और in terms of the performance it is absolutely smooth यार। आई मीन आप देख सकते हैं, और कलर्स आप देखिए यहाँ पे जो रंग दिख रहे हैं ना, आपकी जो सनसेट में जो कलर्स है of the sky, like oh man look at that, that is absolutely bright. अगर camera will not do justice, but अगर आप इस अंधेरे रूम में इस सीन को देख रहे हैं ना, आपको शायद आंखों को ना थोड़ा सा ट्विच करना होगा because it is so bright that area कि इसकी HDR performance is really really phenomenal यार। I am so impressed कि इस प्राइस पॉइंट पे, और मुझे कोई पैसे नहीं दे रहा है, मुझे व्यू से पैसे नहीं मिल रहे हैं। ऐसा आपको लगना नहीं चाहिए कि भाई ये बिकाऊ इंसान है, क्योंकि भाई कोई मुझे टीवी यूनिट्स भी नहीं भेजता है यार रिव्यू के लिए। सारे टीवी यूनिट्स जो भी प्रोडक्ट्स आप मेरे चैनल पे देखेंगे सब मैंने अपने पैसे दे करके लिए हुए हैं। तो आप एक एकदम अनबायस्ड ऑनेस्ट जो ओपिनियन है, जो रिव्यू है, आपको मेरे चैनल पे मिलेगा। तो ये मैं आपको बता देता हूं, ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है that this is absolutely phenomenal. I mean इसकी HDR performance is, हर एक कलर्स आपको इतने खिल खिल के दिख रहे हैं। वहां पे आपको सनसेट में येलो वेलो तो दिख ही रहा था, इस साइड में अगर आप आ जाएंगे ना तो ये नीले जो आसमान का कलर है और जो बादल वादल में थोड़ा सा हल्का सा पिंकिश टिंट है, I mean it looks really great यार। आई मीन क्या बताऊं, इतना मजा आएगा आपको। और वो जो लाल लाल जो पेड़ भी है ना नीचे में, आप देखिए कलर्स कितने खिल के दिख रहे हैं यार। आई I mean mean, और स्मूथनेस तो भाई एकदम प्यार हो जाएगा आपको इसे देख करके। मेरा प्यार शालीमार, तो वैसा आपको लगेगा बिल्कुल इसमें खेल करके। और वापस से HDR gaming आप कर रहे हैं, आपको मजा आने वाला है यार। The camera is not even doing justice to this. और पर्सनली मैं जो एक्सपीरियंस कर रहा हूं वो मैं शब्दों में भी बयान नहीं कर पा रहा हूं कि कितना अच्छा लग रहा है in terms of the smoothness. और ये ऐसी गेम है ना स्पाइडरमैन की, एकदम फास्ट पेस्ड है। तो ये फास्ट पेस्ड गेम में अगर आपको थोड़ा सा जिटरी गेम प्ले लगे तो ऑब्वियसली वो प्रॉब्लमेटिक है, बट ये वाला तो यार देखिए, I mean it is smooth, हर एक फ्रेम इतने मक्खन की तरह ये चल रहा है कि आपको बिल्कुल मजा आने वाला है यार। तो ये था स्पाइडरमैन, ओके। और मैं फटाफट आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। ये चीज़ मैं बताना आपको भूल गया क्योंकि मैंने आपको एक्सबॉक्स में इसके सारे जो सेटिंग्स थे उसके बारे में बताया। तो यहाँ पे मैं आपको वापस बता देता हूँ, जब मैं स्क्रीन एंड वीडियो में जाता हूँ, आप देखिए फिलहाल तो मैं इसे 4K पे खेल रहा हूँ, बट आपके पास 1440p यहाँ पे भी अवेलेबल है। So it's available not just on your Xbox Series S but it's also available on your PlayStation 5। पर PlayStation 5 में एक कैवियाट यानी एक कमी ये है कि 1440p जब आप PlayStation 5 पे करेंगे तो आप नोटिस कीजिएगा VRR आप नहीं चला पाएंगे। और वन मोर थिंग, आप अगर इसे 1440p पे करेंगे तो आप HDR भी नहीं यूज कर पाएंगे। तो I wouldn't recommend using the 1440p and it's more और लेस थोड़ा थोड़ा सा आप बोल सकते हैं PlayStation 5 का 1440p is not as good as Xbox की 1440p। तो आप अगर इसे PlayStation 5 से कनेक्ट कर रहे हैं, I would recommend कि आप इसे पूरा 4K पे खेलिए, क्योंकि फोर पे, 4K पे खेलने से आपको सब कुछ अवेलेबल होगा। VRR अवेलेबल हो जाएगा, HDR अवेलेबल होगा। अगर आप यहां पे देखेंगे HDR is also always on, तो यहां पे HDR का भी आपको पूरा सपोर्ट मिल रहा है। तो ये आपकी वीडियो वीडियो वाली जो सेटिंग्स है, और मैं यहाँ पे आपको वीडियो आउटपुट इंफॉर्मेशन भी बता देता हूँ, जैसे मैंने आपको Xbox में भी बताया था। यहाँ पे आप देखिए HDR is supported, VRR between 48 to 60 hertz supported, frequencies in HDR 24, 25, 30, 50 hertz, 60 hertz भी, frequencies non HDR भी 60 hertz, because ये obviously 4K 60 hertz panel है, this is not a 120 hertz panel. HDCP का is 2.3, अगर आप जानना चाहते हैं वो भी। कलर फॉर्मेट अभी मैंने U422 HDR में रखा हुआ है। तो this is what your screen and video information is. अब साउंड भी इसका बहुत ही यार <laughs> माइंड ब्लोइंग है, but I am not gonna get there. Let me go over to let's say एक दूसरी गेम अगर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, let's say Assassin's Creed. चलो Assassin's Creed को खेलते हैं। ये this is also one of my favourite series. In fact इसकी जो फेवरेट गेम थी मेरी from this series was Assassin's Creed Odyssey. आपकी कौन सी फेवरेट है Assassin's Creed गेम्स में से, आप मुझे कमेंट्स में जरूर लिख के बताइएगा। मैं आपको बता दे रहा हूं, मेरी personal favourite in Assassin's Creed is Assassin's Creed Odyssey, number 1 favourite मेरी वो है। नंबर 2 पे I think Assassin's Creed Origins was really great. Number 3 is not even Valhalla by the way. Number 3 is Assassin's Creed Unity. I really love that game.
Really love that game. और वो मैं पीसी में भी आपको खेल करके बताऊंगा, मेरे चैनल पे मैं एक वीडियो डालूंगा और आप वापस आइएगा, देखिएगा मेरे चैनल पे, मैं गेमिंग के भी बहुत सारे गेम प्ले वीडियोस बनाता हूँ। अ, मुझे सपोर्ट मिलेगा आपकी और मुझे अच्छा लगेगा अगर आप आ, आ करके वापस से कमेंट करेंगे उस वीडियो पे भी। पर असैसिन्स क्रीड वैल्हाला मैं बोलूंगा is probably in the fourth position in this list of Assassin's Creed games. तो चलो भाई इसे भी देख लेते हैं हम लोग फटाफट। और इसमें भी देखिए यार कलर्स रियली, ये जो डिटेल्स आप देख रहे हैं ना यहाँ पे, it again I don't know if the camera will capture this properly, but side wide में जो डिटेल्स है ना वो काफी अच्छे से दिख रहे हैं। और ये जो कलर की जो डिफ्रेंसिएशन है यहाँ पे, जैसे लाल लाल कलर का है, अरे यार मैं आपको बता रहा हूँ मेरे जो सैमसंग AU9070 में भी ना मुझे ये सब नहीं दिख रहा था, I mean इतने अच्छे तरीके से। So HDR performance is absolutely phenomenal for this price point. Let me tell you that again, let me assure you of that again कि इसकी जो HDR performance है it is simply mind blowing for this price point. आपके मन में अगर ये क्वेश्चन होगा ना भाई मैं ब्लॉपंक्ट, थॉमसन, कोडैक की क्यूलेट्स क्यों ना लूं, मैं बता देता हूं, an LED done right is any day much better than a mediocre qled. और एक qled भी क्या है, a qled is nothing but an LED only, just with a quantum dot layer. आप मुझे ये देख करके बताइए, I mean colours देखिएगा, या नीचे नीचे जो पेड़ के जो शेडोज हैं वो वाले पोर्शंस आप देखिए और आप मुझे बताइए आपको कैसा लग रहा है यार। I mean this scene is a perfect example of how well the HDR runs on this. यहां पे आपके लाइट्स आ रहे हैं, सनलाइट की जो नेचुरल सनरेज है, यहां पे जो है आपके शैडोई एरियाज हैं, शैडोज भी डायनामिक हैं, यहां से पास हो रहे हैं। तो this is a very good scene. And अगर आप इसे देख रहे हैं आपको क्या लगता है, आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा मुझे। I mean इसके जो कॉस्ट्यूम में भी जो डिटेल्स है एवॉर का, हर एक डिटेल्स को मैं कितने बारीकी से देख सक रहा हूं यार। इसके जो हाथ की जो जो बैंड है, यहाँ पे जो इसका फर है, हेलमेट में जो इंफॉर्मेशन है, यहाँ तक कि ये जो VFX है ना, लाइक स्पेशल इफेक्ट्स, कुछ भाग रहा है यहाँ पे लाइट, इतना अच्छे से दिख रहा है ना यार। I mean really दिल खुश कर देगा यार, दिल रियली खुश कर देगा आपका, आपको मजा आने वाला है इसे देख करके। तो वापस से देखिएगा, oh man this looks absolutely stunning man. ये मैं परफॉर्मेंस मोड पे खेल रहा हूं by the way. Oh and look at that, look at the graphics. By the way PlayStation 5 पे अगर आप खेलेंगे यार आपको मजा तो आना ही है। I mean this looks really gorgeous on the PlayStation 5, even on the performance mode ना, इसकी जो खूबसूरती है इस गेम की in terms of the visual fidelity, yes मैं कहूंगा कि this is really up there in terms of the visual fidelity. ये गेम जो है पर उसके अलावा इन टर्म्स ऑफ ओवरऑल जो स्टोरी वोरी थी ना, मुझे असैसिन्स क्रीड ओडिसी की और अच्छी लगी थी। बट लुक एट दिस यार, आप मुझे बताइए आपको कैसा लग रहा है ये? मुझे तो एकदम मक्खन एक्सपीरियंस, आप बोलते हैं ना कि आप फिसल जाएंगे <laughs> इतना स्मूथ है इसका परफॉर्मेंस। और वापस से वो लाइटिंग देखिए, सन रेज देखिए, जो एच डी आर परफॉर्मेंस है इट इज फिनोमिनल। शैडोज, वो डार्क एरियाज जो है उसे आप देखिएगा, और जो ब्राइट एरियाज है उसे आप देखिए। और पर्सनली मैं आपको बता रहा हूं कि कैमरा के जो व्यू फाइंडर है, आई मीन मेरी आईपैड पे मैं इसे देख रहा हूं, it is not doing justice, it is not doing justice to how it looks in real life. आप बोलेंगे पॉइंट क्या है फिर वीडियो बनाने का यार, रियल लाइफ का तो कुछ हम लोग एक्सपीरियंस ही नहीं कर पाएंगे। It is just to give you context दोस्तों, तो आप दिल की बातों को थोड़ा समझिएगा। और मैं अपने पर्सनल ओपिनियन इसीलिए कमेंटरी के द्वारा आपके साथ शेयर कर रहा हूं ताकि मैं आप तक ये जो मैसेज है वो पहुंचा सकूं कि इसकी ओवरऑल गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है। एंड अगेन मैं यही बताऊंगा आपको कि इट इज सो गुड ना कि ये सारे गेम्स जो मैंने आपको दिखाए हैं अभी, मुझे मन कर रहा है कि मैं इन्हें वापस खेलूं इस टीवी पे। उतना अच्छा है इसका एच डी आर परफॉर्मेंस और उतना अच्छा दिखता है ये। इनफैक्ट आपने जब एक्सबॉक्स सीरीज एस पे देखा था ना, उसमें कोई कोई गेम्स तो I think was not even native 4K, वो एक्चुअली मैं 1440p या 1080p पे चल रहा था। तो वो भी आप देखिएगा कि गेम की अपस्केलिंग भी है एक्सबॉक्स सीरीज एस पे कितने अच्छे तरीके से कर रहा था। और साइबर पंक की अगर आपने एग्जाम्पल देखी होगी तो वो तो एक्चुअली में चल रहा था इन 1080p, क्योंकि 1080p 60 FPS है वो। तो आप ये सोच करके देखिए कि इसकी गेम की अपस्केलिंग कितनी अच्छी है। Oh man, look at this scene, this is so beautiful यार, परफेक्ट एग्जाम्पल। सारे कलर्स यहाँ पे कितने खिल खिल के दिख रहे हैं, बैकग्राउंड में वो लाल दिख रहा है आपका, आसमान में वो जो बादल है ग्रे वे, और लाइट पे भी जो रिफ्लेक्शन है ना इसके वेपन की, एवॉर की वेपन्स की, वो देखिए लाइट में जो रिफ्लेक्शन आ रहा है, आई मीन पानी पे जो रिफ्लेक्शन आ रहा है वो वेपन का, वो man it is phenomenal, absolutely mind blowing. तो ओवरऑल मैं आपको ये बता सकता हूं कि इसकी जो गेमिंग परफॉर्मेंस है, आप बिल्कुल भी निराश नहीं होंगे यार। Vu GloLED is is really great in terms of gaming. आप इसमें सब कुछ कर सकते हैं, you have VRR, you have ALLM, Dolby Vision gaming आप इसमें कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया था। एंड वापस से मैं जस्ट स्विच बैक करूंगा वेरी क्विकली, यहाँ पे मैं पॉज दबा करके I will again go back to आपका एक्सबॉक्स वाला स्क्रीन।
यहाँ पे सेटिंग्स पे वापस मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें जो आपको फीचर्स अवेलेबल हैं, आप ध्यान से देखिएगा यहाँ पे कि इसमें आप डोल्बी विजन गेमिंग कर रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया जो साइबर पंक की इसकी परफॉर्मेंस थी, लास्ट में वापस बता दे रहा हूं, Cyberpunk was running at 1080p 60 FPS। Quick resume का जो एक्सबॉक्स सीरीज में फीचर है ना, it's it's really mind blowing, it's really great, it just takes me back right into the heat of the action. कोई लोडिंग वोडिंग स्क्रीन भी नहीं है, quick resume is really that great. और ये आप देखिए, ये चल रहा है अभी आपका एट 1080p, बट ये इतने अच्छे तरीके से अपस्केल कर रहा है that to me, to my naked eyes, आप बोल सकते हैं it looks like it's 4K, almost as good as 4K यार, आई मीन रियली गुड, है ना। तो भाई आज के लिए मैं बोलूंगा इतना ही आज के वीडियो के लिए। और आप मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियो देख करके कैसा लगा और आपके व्यूज जो है, थॉट्स, कमेंट्स आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। कोई सवाल अगर आपके हो तो वो आप लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं आपके सवालों का जवाब जो है जल्द से जल्द आप तक पहुंचा दूंगा। और मैं यही कहूंगा भाई, it's a wrap for this one. But जाने के पहले अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज आप मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं by hitting that like and subscribe button and also that bell icon, ताकि जब भी मैं अपनी नई वीडियो रिलीज करूं आपको पता चल जाएगा कि Punchi Man की एक नई वीडियो आ गई है। Now with that said, it's a wrap for this one. हम मिलेंगे अगले वीडियो में, लेकिन तब तक मैं कहूंगा take care, stay safe, happy gaming, खेलते रहिएगा और अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर कीजिएगा मेरे साथ in the comment section. And take care of yourselves and as always दोस्तों, may God bless you all.